हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें, इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आया था, अगर आपने उसको अभी तक नहीं देखा है तो लिंक ऊपर आई बटन पर चाहो तो उसको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड संडे का पहला वीडियो तो आप लोगों को पता ही है। यस, आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाजार में तेज़ी लेकर आ सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाजार को तोड़ सकते हैं, इनसे रिलेटेड हम लोग सारी बातों को कवर करने वाले हैं। बट कुछ फॉर्मेलिटीज़ को पहले हम लोग कवर कर लेते हैं। मतलब क्या बाजार पूरे पाँच दिन यहाँ पे चलेगा? तो दोस्तों नहीं। इस हफ्ते की अगर हम लोग बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो चौबीस अक्टूबर, यस, दशहरा के चलते ट्यूसडे के दिन की अगर हम लोग बात करें तो बाज़ार यहाँ पे क्लोज रहने वाला है। मतलब हम आसान भाषा में कहें तो पाँच में से चार दिन ही इस हफ्ते बाज़ार में हम लोग को ट्रेडिंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो इस बेसिक चीज़ चीज़ को आप चाहो तो नोट करके यहाँ पे रख सकते हो। तो चलिए अभी आ जाते हैं दोस्तों सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ की ओर कि बाज़ार का माहौल क्या कहलाता है। तो माहौल की बात करें, लार्ज कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो भाई बाज़ार ऊपर ही जाता है। ठीक है, लार्ज मतलब क्या, अगर हम लोग लंबी अवधि की ऐसी बात करें छः महीना, देन साल भर की बात करें, आप देख सकते हो दस परसेंट, पाँच साल देखो नाइन्टी फोर परसेंट मैक्सिमम बात करें तो बाज़ार ऊपर ही जाएगा। हाँ, बट ये छोटे छोटे सर्कल्स देखने को मिल रहे हैं, हाँ इसमें बहुत सारा ड्रामा चलता है। शॉर्ट टर्म की बात करें, हफ्ते भर की बात करें तो पिछले हफ्ते में पाँच दिन में बाजार में कैसा परफॉर्मेंस रहा, नियर बाय वन परसेंट की गिरावट देखने को मिली। कब की बात हो रही है? पिछले पाँच दिन की बात हो रही है, पिछले हफ्ते की बात हो रही है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि बाजार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि यस, उन्नीस पाँच सौ का लेवल टिका के रहना ये एक बाजार के लिए इंपॉर्टेंट है। हाँ, टूट गया तो मतलब कोई पहाड़ नहीं टूटता है, टूटने के लिए तो उन्नीस हज़ार भी टूट सकता है, अठारह भी टूट सकता है, सत्रह भी टूट सकता है, वो चलता रहेगा। हाँ, बट अगर हम लोग शॉर्ट टर्म की बात करें तो ऑब्वियसली ट्रेडर लोग इसकी कोशिश करेंगे, खास करके बुल वाले, कि उन्नीस पाँच सौ को ना तोड़ सके। ठीक है, बेयर वाले इसके पहले भी एक बार टूटा था बट बाद में अच्छी खासी रिकवरी हम लोग को देखने को मिली थी। तो ये एक शॉर्ट टर्म का गोल यहाँ पे रहने वाला है। इस हफ्ते देखने वाली बात होगी क्या उन्नीस पाँच सौ का लेवल बाजार में बने रहेगा सपोर्ट लेवल, या फिर इसको ब्रेक करता है, ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट रहेगा। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो डाउ जोन्स फ्राइडे के दिन साढ़े तीन बजे तो हमारा बाजार क्लोज हो जाता है, बट अमेरिकन बाजार की बात करें तो एक परसेंट की गिरावट फ्राइडे के दिन भी देखने को मिली। ठीक है, अभी अगर देखा गया तो लगेगा ठीक है दो सौ पॉइंट गिरना, तीन सौ पॉइंट गिरना ठीक है, बट अगर हम लोग इसको कलेक्टिवली अगर देखें पाँच दिन में दो परसेंट, महीने भर में दो ढाई परसेंट, मतलब बड़ी गिरावट फिर नजर आती है, चार साढ़े चार पाँच परसेंट टॉप लेवल से बाजार गिरा है। एंड अमेरिकन बाजार की बात करें, यही सबसे बड़ा सरदर्द भी हम लोग को बनते हुए देखने को मिल चुका है। इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाया था, क्यों? क्योंकि एक जगह पे पॉवेल जी बोलते हैं कि भाई इन्फ्लेशन अभी भी यहाँ पे कंट्रोल में नहीं आ रहा है, दिक्कत हो रही है, ग्रोथ को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। एंड दूसरी जगह पे अगर हम लोग बात करें तो अमेरिका क्या करने वाली है, डबल वॉर फंडिंग करने वाली है। मतलब यूक्रेन रशिया से रिलेटेड यूक्रेन को तो फंडिंग उनकी जारी है, बट उन्होंने उसी के साथ साथ इसराइल को भी वो फंडिंग करेंगे, इससे रिलेटेड पॉइंट उन्होंने सामने रख दिया। एंड जेनेट येलेन की भी बात करें तो उनका भी सपोर्ट हम लोग को यहाँ पे फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। सो, अगर वॉर में फंडिंग करेंगे डॉलर्स यहाँ पे मतलब अल्टीमेटली क्या करेंगे, वो छापेंगे और ज़्यादा डॉलर छापेंगे, तो यहाँ पे और इन्फ्लेशन बढ़ने का खतरा। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। इसलिए मैंने इसके ऊपर एक अलग से वीडियो भी बनाया ताकि दुनिया के बाजार के लिए अमेरिकन बाजार एक बहुत बड़ा सरदर्द साबित हो सकता है। तो इसलिए अमेरिकन बाजार उसके एक्शंस के ऊपर पूरे बाजार का फोकस यहाँ पे दुनिया भर के बाजार का फोकस रहने वाला है। नेक्स्ट अगर देखा गया तो अगेन अमेरिकन बाजार से रिलेटेड है कि जीडीपी का डेटा यहाँ पे हम लोग को रिलीज होते हुए देखने को मिलेगा कि जीडीपी कैसे चल रही, ग्रोथ कैसे चल रही है। एंड जैसे कि पॉवेल जी ने कहा है कि हमें जीडीपी को क्या करना पड़ेगा, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, मतलब जीडीपी यहाँ पे नीचे चली जाएगी तभी जाके हम लोग क्या कर सकते हैं, इन्फ्लेशन को काबू में ला पाएंगे। एक चीज़ को पकड़ना पड़ेगा, इधर इन्फ्लेशन के ऊपर पूरा फोकस करो या फिर ग्रोथ के ऊपर। फिलहाल ग्रोथ के ऊपर कर नहीं सकते क्योंकि इन्फ्लेशन तो उनका टारगेट दो परसेंट है, उसके ऊपर ही देखने को मिल रहा है। तो इन्फ्लेशन को टारगेट करने जाएंगे तो धीमे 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 करके जीडीपी नीचे आते हुए देखने को मिलेगी। ये एक पॉइंट उन्होंने सामने यहाँ पे रखा हुआ है। जैसे ये पॉइंट उन्होंने सामने रखा था पॉवेल जी ने पिछले हफ्ते में, हम लोगों ने देखा था कि कैसे सडनली अमेरिकन बाजार टॉप लेवल से तीन सौ पॉइंट कुछ ही चंद मिनटों में गिरते हुए देखने को मिला था। तो ये सारे डेटा जो आएंगे वो इस हफ्ते बाजार में हम लोग को वॉलेटिलिटी क्रिएट करते हुए देखने को मिलेंगे। हाँ, नो डाउट जब भी अमेरिकन बाजार का जीडीपी का डेटा आएगा हमारा बाजार तो क्लोज रहेगा, but Dow Jones Dow Jones का फ्यूचर हमें रिफ्लेक्शन दिखा देगा कि किस प्रकार की वॉलेटिलिटी यहाँ पे बनती है करके। तो ये वाला भी ट्रिगर पॉइंट है जिसको आप लोगों ने नोट करके रखना है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो हर हफ्ते कॉन्ट्रैक्ट्स बनते हैं, महीने के भी कॉन्ट्रैक्ट्स रहते हैं। किसके? Future and option derivative contracts की बात करें एंड इस हफ्ते की बात करें तो येस हम लोग को मंथली एक्सपायरी देखने को मिलने वाली है। मंथली एक्सपायरी यहाँ पे रहते हैं, आपको पता ही है, सिंगल स्ट्रिप्स जो यहाँ पे रहते हैं, स्टॉक्स जो रहते हैं उनके कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, वो हमें मंथली देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड उस चीज़ के चलते भी बाजार में कभी-कभी अच्छी खासी वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाती है। तो ये एक बेसिक पॉइंट है, उसके ऊपर भी बाजार का अच्छा खासा फोकस जरूर रहेगा। Then Bharat सरकार की ओर बाय डिफॉल्ट तो फोकस रहेगा ही रहेगा। अलग-अलग खबरें भी हम लोग को देखने को मिली। अभी शुगर की बात करें तो शुगर के एक्सपोर्ट से रिलेटेड कुछ रेस्ट्रिक्शन सरकार ने यहाँ पे लगाए थे, वो उन्होंने थर्टी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक एक्सटेंड यहाँ पे कर दिए हैं। वीट के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं, तो शायद से वहाँ से भी हम लोग को कोई खबर आते हुए देखने को मिल सकती है कि सरकार उनके ऊपर भी रेस्ट्रिक्शन लगा दे करके। राइस के ऊपर ऑलरेडी रेस्ट्रिक्शन लगा दिए हैं, एडिबल ऑयल के ऊपर ऑलरेडी रेस्ट्रिक्शन लगा दिए हैं, ठीक है। तो ये बार बार चीज़ें हम लोग को आने वाले हफ्ते में भी देखने को मिलने वाली है। खास करके आप बुधवार का दिन, कौन सा दिन? बुधवार, वेनसडे, वेनसडे के दिन आपने फोकस रखना है। यहाँ पे कैबिनेट की बैठक रहेगी तो उसमें कुछ ना कुछ आउटकम माइट भी इस पॉइंट से रिलेटेड हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। कैबिनेट की बैठक के बाद उसका जो आउटकम आएगा शायद से बारह बजे, साढ़े बारह बजे, एक बजे के आसपास शाम को आप लोगों को देखने को यहाँ पे, शाम दोपहर को आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। इसकी पॉसिबिलिटी स्ट्रांग यहाँ पे रहती है। कभी-कभी पब्लिश कर लेते, कभी-कभी नहीं कर लेते हैं। अगर बहुत ही कुछ एकदम आउट ऑफ सिलेबस या फिर कोई बड़ा अनाउंसमेंट होता है जिसका इस असर कमोडिटी मार्केट्स के ऊपर पड़ेगा तो फिर वो हम लोगों को चीज़ें अनाउंस होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो वेनसडे के दिन बारह, साढ़े बारह, एक, दो बजे के आसपास आप चाहो तो बिजनेस चैनल के ऊपर भी फोकस रख सकते हो, क्योंकि कभी-कभी वहाँ पे हम लोग को खबरें देखने को यहाँ पे मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो क्वार्टर टू के रिजल्ट का तो सीजन चालू है, बड़े-बड़े कंपनी के नंबर्स यहाँ पे आने वाले हैं। इसी हफ्ते की बात करें तो आप सभी लोगों को पता ही है हमारे शेयर बाजार का number one company as per the market capitalisation Reliance industry की भी नंबर इसी हफ्ते हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो ऐसे बहुत सारी कंपनीज के नंबर देखने को यहाँ पे मिलेंगे, बहुत सारे इंडेक्स वाली कंपनी के नंबर यहाँ पे रहेंगे, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट बाजार का इस हफ्ते रहने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों आईपीओ का बाजार थोड़ा ठंडा होते हुए देखने को मिल रहा है। हाँ, एसएमई में तो आईपीओ आते रहते हैं, बट बाकी के आईपीओ की अगर हम लोग बात करें बाजार में आपको पता ही है, देखिए बाजार कोई बड़ा कुछ गिरा नहीं है, बट येस 20,222 तक चला गया था, उसके बाद 20,000 के नीचे फिर धीमे धीमे करके अभी उन्नीस पाँच सौ के आसपास देखने को मिला है। तो थोड़ा सा आईपीओ की रफ्तार रुकी है, बट फिर भी कुछ छोटे मोटे आईपीओ हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। हाँ, एकदम super dupe super duper hit IPOs जो कुछ समय पहले यहाँ पे आ रहे थे, उसके लिए तो बाजार का नॉर्मल होना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। एंड यूजुअली जो कंपनीज होती है, यूजुअली मैं वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ, हाँ, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि हर एक कंपनी करके, तो क्या करते हैं वो, हाँ इस प्रकार का जब माहौल रहता है, वॉर है, अनसर्टेनिटी है, तो वो थोड़ा सा अपने आईपीओ को अवॉइड करते हैं लाने के लिए, क्योंकि उनको बुल रन चाहिए होता है, क्योंकि बुल रन में उनको अच्छा वैल्यूएशन मिलेगा। सौ का आईपीओ यहाँ पे मस्त में डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ के भी भाव के ऊपर जिनको नहीं लगा वो ओपन मार्केट से भी खरीद कर उसका भाव चढ़ा देते हैं। ये हम लोगों ने बहुत बार यहाँ पे विटनेस किया है। तो इस चीज़ के ऊपर भी बाजार का अच्छा खासा फोकस जरूर रहेगा। Then crude oil की बात करें, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लिए, ठीक है। अगर Crude Oil में कभी भी एकदम ज़बरदस्त तेज़ी आ गई तो समझ लेना हमारे बाजार में ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिलेगी। या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि अगर हमारे nifty में एक बड़ा क्रैक देखने को मिल रहा है, सबसे पहले Crude Oil को चेक करो। अगर Crude Oil में बहुत बड़ा स्पाइक नजर आ रहा है तो समझ लेना इसराइल, पैलेस्टाइन, हमास, ये जो युद्ध चल रहा है वहाँ पे, उससे रिलेटेड कोई ना कोई नई बड़ी अपडेट सामने आई है, ठीक है। तो इस प्रकार के कुछ ट्रिगर पॉइंट्स है, ये भी इस हफ्ते यहाँ पे ज़रूर फोकस में रहने वाले हैं। फिलहाल देखा गया ब्रेंट 92 प्लस देखने को मिल रहा है। एंड एज अ इंडियन अगर हम लोग बात करें, हम लोग 80% क्रूड को इंपोर्ट करवाते हैं, तो हमारे लिए इस प्रकार के इस लेवल का क्रूड बिल्कुल भी अच्छी बात यहाँ पे नहीं है। बहुत ज़्यादा नुकसान हम लोगों का होते हुए देखने को मिल जाता है। Then F I S D S activities की अगर हम लोग बात करें तो एफ I S तो लगातार यहाँ पे बिकवाली ही कर रहे हैं हम लोग। हाँ, छोटा मोटा तो बाइंग हो रहा है, बट 200, 400, 300 करोड़, बट जब बिकवाली आती है 1800, 1000 करोड़, चार चार डिजिट में बिकवाली देखने को यहाँ पे मिल रही है। But thanks to D S, thanks to other retail investor जो म्यूचुअल फंड के थ्रू इन्वेस्ट करें, तो डी एस के पास भी बड़ा पैसा हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो इन सारी चीज़ों को वो अच्छी तरीके से डाइजेस्ट भी यहाँ पे कर पा रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो गोल्ड, गोल्ड की अगर बात करें, बीच में सडनली 60 के नीचे चला गया था। एंड जैसे वॉर जैसी सिचुएशंस आ जाती है दोस्तों, तो गोल्ड ये सबसे बेस्ट माना जाता है इन्वेस्टमेंट के लिए। ग्लोबल लेवल की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो इसी चीज़ के चलते आप देख सकते हैं गोल्ड के दाम में हम लोग को वापस वृद्धि होते हुए देखने को मिले। सडनली जो एट नाइन के आसपास चलने वाला गोल्ड था, अब चार्ट पैटर्न भी देख सकते हो कितनी तेज़ रफ्तार से हम लोग को पुराने लेवल को भी कट करके आगे बढ़ते हुए देखने को मिला है। Right now gold somewhere around sixty two, sixty two five hundred के करीब देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ऐसी सिचुएशन जब आ जाती है, वॉर हो रहा है, अनसर्टेनिटी है, डर लग रहा है, तो इक्विटी मार्केट्स नाराज़ हो जाते हैं एंड गोल्ड का मार्केट हम लोग को अच्छा करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। कोई फिक्स फॉर्मूला नहीं है, बट यूजुअली इसी प्रकार से हम लोग को सारी चीज़ें वर्क होती हुई देखने को मिल जाती है। डॉलर की बात करें, डॉलर ने तो भाई मजबूती पा ही ली है, अभी तो 83 के नीचे जाने का नाम ही नहीं ले रहा है, जो कि हमारे लिए तो बहुत ही ख़राब बात देखने को यहाँ पे मिल रही है। प्रेडिक्शन ये था कि ये साल 2023 ख़त्म होते होते हमारा जो रुपी है वो गिर के 83 तक चला जाएगा, ठीक है, बट ये उसके पहले ही अगर हम लोग बात करें तो 83 को क्रॉस यहाँ पे कर चुका है। सो डेफिनेटली जिस हिसाब से यहाँ पे डॉलर मजबूत हो रहा है, आने वाले समय में माइट भी ये और भी मजबूत हो सकता है। एंड अगर ये सिलसिला ऐसा ही चला तो वो भी दिन दूर नहीं है कि एक डॉलर के लिए हम लोग को 100 रुपया भी देना यहाँ पे पड़ सकता है। तो ये भी एक चीज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है। आखिरी पॉइंट की अगर हम लोग बात करें तो वह है दोस्तों ऑप्शन चेन। ऑप्शन चेन में एक ही इंपॉर्टेंट है सपोर्ट की, अगर हम नियरेस्ट सपोर्ट की बात करें तो उन्नीस पाँच सौ ये टिकाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगेन कह रहा हूँ ब्रेक हो गया मतलब कोई दुनिया खत्म नहीं होती है यहाँ पे। शॉर्ट टर्म की अगर हम लोग बात करें जो ट्रेडर्स रहते हैं, हाँ फिर इसमें क्या हो जाएगा, उन्नीस पाँच सौ अगर टूट गया एंड बड़े स्तर के हिसाब से अगर टूट गया बड़ी नेगेटिव खबर के चलते, तो बेयर वाले बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली एक्टिव हो जाते हैं। हाँ अगर नॉर्मल अगर ब्रेक हो जाता है, नॉर्मल छोटा मोटा ट्रेडिंग बाइंग सेलिंग अगर हो जाता है तो रीगेन किया जा सकता है, जैसे कि हम लोगों ने लास्ट टू लास्ट हफ्ते में देखा था। बट अगर बहुत ही बड़ी नेगेटिव न्यूज़ आ जाती है तो फिर वो इजीली उन्नीस पाँच सौ क्या फिर चार सौ तीन सौ को भी वो ब्रेक करने के लिए सक्षम रहता है। बट अगर समंदर शांत रहा, कोई नई नेगेटिव न्यूज़ अगर नहीं आई तो डेफिनेटली बाजार उन्नीस पाँच सौ को मेंटेन करने की कोशिश तो ज़रूर करेगा। सो देख लेते हैं इस हफ्ते में क्या बनता है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट्स थे वो सारे मैंने कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।